Hello everyone, welcome back to my channel. So अभी जो है सुबह का टाइम हो रहा है और यहाँ पर मैं बना रही थी सब्ज़ी इनके ऑफिस के लिए। बच्चे जो है आजकल घर पर ही हैं, इनके एग्ज़ाम ओवर हो गए हैं, अब इनकी छुट्टियाँ पड़ी हुई हैं। सो, जो है सब्ज़ी बनाने के बाद मैंने फटाफट जो है आटा जो है से लगा लिया था। मैंने कहा फटाफट पहले आटा लगा लेते हैं, उसके बाद जो है फिर आगे के काम करूँगी। क्योंकि इस जो है एक बार मॉर्निंग का अपना जैसे सब्ज़ी रोटी की तैयारी हो जाती है, सब्ज़ी वब्जी बन जाती है, आटा लग जाता है, तो फिर उसके बाद ये है कि आप अपना जो है झाड़ू पोछा नॉर्मल जो काम होते हैं वो सब अपना बाद में कर लो। और मेन ये है कि ऑफ़िस जाने वाले ऑफ़िस चले जाएँ, स्कूल जाने वाले स्कूल चले जाएँ। यहाँ पर जो है इनके लिए मैंने जो है मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में आज नाश्ते में सेवियाँ बनाई थी, क्योंकि ये लंच अलग लेके जाते हैं और अपना ब्रेकफास्ट अलग लेके जाते हैं। सो, मिलते हैं थोड़ी देर में।
A few moments later.
सो, यहाँ पे जो है सारा काम हो चुका था घर का और शुभ संकेत को मैंने पढ़ाने के लिए बिठा रखा था, क्योंकि अभी क्या है इनके एग्ज़ाम तो ओवर हो चुके हैं, बट यही है कि आगे का सिलेबस तो हमें कवर अप करना ही पड़ता है। और पहले मेरी मतलब मैं मेरा क्या है हमेशा कि मैं पहले पिछला रिवाइज़ करवाती हूँ exam के बाद, जितना भी बच्चे ने किया होता है उसको सारा एक बार रिवाइज़ करवा देती हूँ ताकि वो भूले ना। तो जो जो इनका सारा सिलेबस में आया था वो सब इनको रिवाइज़ करवा दिया। और अब मैंने क्या किया कि अब जो आगे आने वाला है मैं उसकी भी इनको अब मतलब प्रैक्टिस करवाना मैंने स्टार्ट कर दिया। जैसे अभी शुभ के जो एडिशन आए हैं वो आए हैं टू डिजिट वाले आए थे, तो अब मैंने इसको थ्री डिजिट वाले करवा दिए हैं। सो, इसी तरीके से जैसे नंबर नंबर नेम हो गए, नंबर्स हो गए, अभी इनके हंड्रेड तक थे तो अब अब जो है हंड्रेड से ऊपर करवा दिए मैंने। सी इसी तरीके से आप भी करवा सकते हैं जो भी, क्योंकि हर स्कूल का अपना अपना सिलेबस होता है। तो जैसे इनके स्कूल में अभी इतना ही करवाया गया था तो उसके अकॉर्डिंगली अब मुझे जैसे पता है कि हाँ अब इसके आगे ये करवा सकते हैं, तो मैंने उसी हिसाब से जो है आगे इसको करवा रही हूँ। तो ऐसे ही आप भी जो है अपने बच्चों को करवा सकते हैं। पेपर के बाद ये मत सोचिए कि बस बच्चों को सारे टाइम जो टाइम होता है उनका बस वो खेलने में, मस्ती करने में ही निकल जाए। नहीं, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा आप पढ़ाई के टच में भी उनको रखें, अदरवाइज़ जब बच्चों के स्कूल खोलते हैं ना तो फिर उनको काफ़ी प्रॉब्लम आती है, वो पढ़ने के लिए बैठते ही नहीं हैं। और शुभ से ज़्यादा तो मुझे संकेत के साथ प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि वो बिल्कुल भी नहीं पढ़ता, लेकिन अभी थोड़ा थोड़ा करने लग गया है। सो बज गए थे शाम के छः बज के दस मिनट हो रहे हैं और वही संकेत जी तो जो है आराम से सोए हुए हैं, उनको तो उठने का मन ही नहीं कर रहा है। ये देखिए संकेत जी को कैसे आराम से सो रखे हैं। और शुभ जो है बाहर चला गया साइकिल चलाने के लिए, क्योंकि वो सोया नहीं था दिन में, उसको पसंद नहीं है दिन में सोना, उसको मैं ज़बरदस्ती सुलाती हूँ जब कभी सुलाती भी हूँ तो। लेकिन हाँ, संकेत तो सोता ही है, चाहे कुछ भी हो, चाहे इसकी छुट्टी हो चाहे ना हो, उसका रूटीन है दिन में ज़रूर सोना है।
सो, अब जो है नवरात्रि स्टार्ट होने वाले हैं, कल से नवरात्रि हैं तो मेरा ना अंदर हरा प्याज पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा कि पहले मैं ये प्याज बना लेती हूँ, हरा प्याज, क्योंकि फिर वही है कि अब नवरात्रों के टाइम पे प्याज वगैरह यूज़ नहीं होगा, इसलिए हरे प्याज की सब्ज़ी बना रही थी मैं। और फटाफट जो है मैंने इसको काटा, बहुत रुलाया मुझे ये हरे प्याज ने, इतना ख़तरनाक प्याज था ये हरा, इतना रुलाया इतना रुलाया, क्या बताऊँ। सो फटाफट जो है मैंने इसको कट कर दिया और कट करने के बाद फिर इसको धो धा के फिर इसकी सब्ज़ी चढ़ाने के लिए रखी।
ये विदाई में नहीं रोई जितना इस प्याज ने मुझे रुला दिया।
अब जो है सारा काम हो चुका है, सबने अपना डिनर भी कर लिया है और मैं लगी हुई थी, बर्तन धो रही थी, क्योंकि फिर उसके बाद हम लोग नाइट में थोड़ा सा वॉक करने के लिए निकलते हैं। रेगुलर तो नहीं हो पाता, बट ये है कि जिस दिन काम जल्दी हो जाता है फिर मैं और ये थोड़ा सा चले जाते हैं एक राउंड घूमने के लिए। सो, बस मैं फटाफट फटाफट अपने बर्तन करके मैंने कहा क्योंकि किचन में ना रात को ना बर्तन रखे हुए अच्छे नहीं लगते जो है, तो उस टाइम पर यही होता है कि हाँ अपने बर्तन धो दो तो सही है, अपना किचन की सफाई हो जाती है। कभी तबीयत वगैरह ख़राब होती है, कुछ होता है तो तब वो भी बहुत मतलब बहुत रेयर चांस होता है कि तब बर्तन मैं रखती हूँ, अदरवाइज़ नहीं। सो, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट व्लॉग में।